हर हर महादेव दोस्तों, कैसे आप सभी? आज हम कुछ ऐसे रत्नों के बारे में जानेंगे जिसको जानने की इच्छुक हर किसी को रहती है, क्योंकि रत्न एक ऐसी चीज़ होती है, स्टोन एक ऐसी चीज़ होती है जो हमारे जीवन में अगर सही जानकारी और सही बातों से और सही राशि वालों को पता चल जाए और वो अगर धारण करते हैं तो उसके जीवन में वो सारे परिवर्तन होंगे और वो सारे अच्छे कार्य होंगे जो उनके नहीं होते हैं। क्योंकि स्टोन का काम ही होता है आपके जो भी ग्रह होते हैं, आपकी जो भी राशि होता है उसको मजबूत करना, उसमें पॉजिटिविटी लाना और उसके जो भी नकारात्मक है या जो भी आपके कार्य नहीं बन रहे उसको ख़त्म करना। लेकिन हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और अगर आप पुराने हैं तो मुझे लाइक शेयर कमेंट्स करिए और सपोर्ट करके मुझे बहुत सारा प्यार और ब्लेसिंग दीजिए। तो चलिए आज का जो हमारा रत्न है, स्टोन है, वो है मूंगा कोरल, जिसे इंग्लिश में कोरल कहते हैं। आप सबको पता है कि मूंगा लाल कलर, ब्लैक, वाइट इन और गेहुआ इन सब कलरों में पाया जाता है। लेकिन क्या आपको ये पता है कि मूंगा किस राशि वालों को धारण करना चाहिए, किस उंगली में धारण करना चाहिए, कब धारण करना चाहिए, इसका ग्रह क्या होता है और ये किस प्रकार से हमारे लिए कार्य करता है? तो चलिए हम जानते हैं मूंगा की पूरी की पूरी आज जानकारी और उसके विषय में। मूंगा मुख्यतः तो आप सबको पता है कि दो राशियों के लिए सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ माना गया है, मेष यानी कि एरिश और वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो। ये दो राशि वाले, इनका ग्रह मंगल होता है और मंगल का, मंगल ग्रह को प्रतिनिधित्व रत्न जो होता है उसे मूंगा माना गया है। आप सबको पता है कि मूंगा लाल कलर का होता है और यहाँ विभिन्न विभिन्न नामों से जाना जाता है। मूंगा, भोम, रत्न, प्रवल, मिर्जान, पोला तथा अंग्रेजी में इसे कोरल कहते हैं। मूंगा मुख्यतः मुख्यतः लाल रंग का होता है, जैसे मैंने आपको बताया। इसके अतिरिक्त मूंगा सिंदूरी, गेरुआ, सफ़ेद तथा काले रंग का भी होता है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया, एक जैविक रत्न होता है यहाँ। मूंगा समुद्र के गर्भ में लगभग छः सता छः सात सौ फीट नीचे गहरी जो चट्टान होती है उसके नीचे से आ, जैसे कि कीड़े और मकोड़े होते हैं उस प्रकार से यहाँ आइसलेस नोबल्स इस प्रकार से बनता है और इसे आइसलेस नोबल्स भी कहा जाता है। इनके द्वारा स्वयं के लिए बनाया गया घर होता है। इनको इन्हीं घरों के मूंगों के बेल अथवा मूंगे का पौधा भी कहा जाता है। बिना पत्तियों को केवल शाखाओं से युक्त यहाँ पौधा लगभग एक या दो फीट ऊंचा और एक इंच मोटी मोटाई का होता है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि इसकी ऊंचाई इसके अतिरिक्त भी हो जाता है। परिपक्व हो जाने पर इसे समुद्र से निकालकर मशीनों से इसकी एक कोटिंग करके इसके अलग-अलग प्रकार के आकार इसको दे दिया जाता है और फिर इसे रत्न के रूप में पहना जाता है।
और कुछ लोगों का ये भी धारणा है कि जो मूंगे का पेड़ होता है, किंतु वास्तविक यहाँ है कि मूंगे का पेड़ नहीं होता है और ना ही यहाँ वनस्पति है, बल्कि इसकी आकृति पौधे जैसी होने के कारण इसे पौधा कहा जाता है। वास्तव में होता यहाँ रत्न अथवा पत्थर ही है। मूंगा समुद्र से जितनी गहराई पर प्राप्त होता है उसका रंग उतना ही हल्का होता है। इसकी जो अपेक्षा कम गहराई वाली जो मूंगा प्राप्त होता है वहाँ थोड़ा सा मूंगे का रंग गहरा होता है। अपनी रासायनिक रचना के रूप में मूंगा कैल्शियम कार्बोनेट का रूप भी होता है। मूंगा जो होता है जैसे कि मध्य में सागर के जो तटवर्ती दिशा होती है, अल्जीरिया, सिसिली, कोरल सागर, ईरान की खड़ी हिंद महासागर, इटली तथा जापान से प्राप्त होती है। इटली से प्राप्त मूंगे को एटेलिना मूंगा भी कहा जाता है। यहाँ गहरे लाल और सुर्ख रंग का होता है और एक्चुअली इसी को हम सर्वोत्तम मूंगा मानते हैं। जिसका रंग जितना लाल होगा उतना ही ये अच्छा होता है, क्योंकि मूंगा का जो राशि होता है वो मंगल ग्रह होता है और मंगल ग्रह आपको पता है कि अग्नि इन सबसे तात्पर्य होता है और वो उसका रंग जितना गहरा होगा, जितना लाल होगा, वो आपके लिए उतना ही अच्छा होगा। मूंगा की जो प्रमुख विशेषता है इसका चिताकर्षण, सुंदर रंग, आकार ही होता है। यद्यपि मूंगा अधिक मूल्यवान रत्न तो नहीं होता है, किंतु इसके इसी सुंदर और आकर्षण रंग के कारण इसे नवरत्नों में शामिल किया गया है। मूंगा धारण करने से मंगल ग्रह, जितने भी मंगल ग्रह होते हैं उनके समस्त जो दोष होते हैं वो शांत हो जाते हैं। मूंगा धारण करने से रक्त साफ होता है, क्योंकि ये लाल रंग का होता है तो हमारे शरीर में आप कोई भी रत्न पहन लीजिए उसका आपका शरीर से और आपके विकार और आपके बॉडी से संबंध होता ही है। रक्त को साफ करता है और अगर रक्त साफ होगा तो नॉर्मल सी बात है कि आपके बॉडी में किसी भी प्रकार के जो हृदय रोग है, चर्म रोग है, वो नहीं होगा आपको। तो मूंगा पहनने से ये भी फ़ायदे होते हैं। और कहते हैं कि मूंगा धारण करने से आपकी जो नज़र दोष होती है, नज़र लगना होता है, भूत प्रेत और जो भी आपको भयभीत रहते हैं, क्योंकि ये मंगल ग्रह है यानी कि हनुमान जी, महावीर जी का कारक है, इस वजह से आप पे भूत पिशाच और किसी भी तरह का जादू टोना या आपको डर लगता है तो ये भी आपके जीवन से दूर हो जाता है। और अगर आपको असली मूंगा की पहचान करनी है तो अन्य रत्नों की अपेक्षा यहाँ चिकना होता है, अतः हाथ में लेने पर फिसल जाता है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा बिल्कुल ही कहना चाहिए बिल्कुल चिकना, बहुत ही सौम्य तरीके से होता है। असली मूंगा को रक्त में रखने से उसके चारों ओर रक्त जमा हो जाता है। असली मूंगा पर किसी माचिस की तिली से पानी की बूंदें रखने से बूंद यथावत बनी रहती है, फैलती नहीं है। ये मूंगा की पहचान बता रही हूँ मैं आपको। असली मूंगे पर हाइड्रोक्लोरिक एसिड डालने से इसकी सतह पर झाग उड़ने लगती है। जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होती है उसको अगर हम डालते हैं तो उसमें झाग निकलने लगता है, किंतु काले मूंगे पर इसका कोई प्रभाव नहीं होता है।
असली मूंगा अंग में आग में डालने से जल जाता है और इसमें से बाल जलने के समान जैसी गंध आती है। ये हो गई मूंगा की पहचान। मूंगा धारण विधि, वैसे तो आप सबको पता है कि मंगल का कारक है, तो मूंगा को अन्य कोई रत्न इसके धारण करने का कोई श्रेष्ठ ढंग तो नहीं है, पर किसी योग पंडित से अगर आप हो सके तो इसे प्राण प्रतीक्षा कराकर आप इसे धारण कर सकते हैं। और कारणवश अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो आप इस विधि से भी इसको धारण कर सकते हैं। मूंगा की अंगूठी सोनी चा, सोना चांदी अथवा चांदी तांबा दोनों धातु में मिलाकर आप इसको धारण कर सकते हैं। अतः उपयुक्त धातु जैसे कि मूंगा की अंगूठी अनामिका उंगली में पहनी जाती है। देन अगर आप अनामिका उंगली में अगर आप नहीं हो तो आप इसको मध्यमिका उंगली में, ये दोनों उंगली में आप गंगा जल हो गया और शुद्ध आपका कच्चा दूध हो गया, इससे धोकर आप सूर्य उदय से पहले यानी कि 11 बजे के पहले पहले आप अपनी अनामिका उंगली में और इसको धारण कर सकते हैं और इसको आप मंत्र कुछ इस तरीके से उच्चारण कर सकते हैं। ये विधि मैं बता रही हूँ, आप स्वयं अपना कर सकते हैं। आपको स्वयं अगर अपने घर में करना है तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं। गंगा जल से छिड़क के, कच्चे दूध से छिड़क के, ओम क्रीम क्रीम क्रोम स्वाहा भौमाय नमः। अगर आपको ये भी नहीं करना है तो आप सीधा सीधा आप महावीर मंगल ग्रह यानी कि हनुमान जी, उन हनुमान चालीसा और हनुमान जी का नाम लेकर भी आप इसे धारण कर सकते हैं और इसे आपको मध्यमा उंगली में धारण करना है। और एक, एक विशेष बात और आपके लिए ये है, मूंगा की अंगूठी इस प्रकार से बनवाए कि उसका निचला भाग खुला रहे या उंगली का स्पर्श करता रहे। मूंगों को लॉकेट या बाजूबंद आदि में भी धारण किया जा सकता है, किंतु यदि ग्रह को शांत के धारण करना है तो अंगूठी में धारण करना ही सबसे सर्वश्रेष्ठ माना गया है। इसलिए अगर आपको ग्रह शांत करना है तो आप इसे अंगूठी में ही धारण करिए। और इसको किसी भी रत्न यानी कि इसका जो कारण है यहाँ है कि कोई भी रत्न सूर्य की किरणों को अपनी समाहित करके ही, मतलब जैसे आप कोई भी रत्न पहनते हो तो सूर्य जो होता है उसको खींचता है आपकी ओर, तो मनुष्य के शरीर पर अपने प्रभाव डालता है। अतः हाथ में पहने जाने वाली अंगूठी तो आप इसे धारण कर सकते हैं। और अगर आप मूंगा धारण करने में असक्षम है, अगर लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा अनिवार्य है लेकिन आपके पास अभी पर्याप्त पैसे नहीं हैं, तो उसके बदले आप उसके जो उपन रत्न होते हैं वो लाल ओनिक्स या फिर लाल हकीक आदि धारण कर सकते हैं। इससे भी जो है आपके मंगल जो ग्रह है वो शांत हो जाएंगे और आपका जो भी बेनिफिट है मंगल ग्रह से जुड़ा हुआ वो भी आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। तो आप इस प्रकार से भी कर सकते हैं। तो ये थी मूंगा की सारी जानकारी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी और आपको सारी संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। उसके अलावा भी अगर आपको लगता है कि आपको कुछ पूछना है या रत्न आपको असली नकली की आपको मिले कि नहीं मिलेगा या आपको लगता है कि आपको असली रत्न चाहिए और आप इसको लेने की इच्छुक हैं तो अभी अंत में जो नंबर दिया जाएगा उससे आप संपर्क कर सकते हैं और आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ से आपको असली मूंगा मिलेगा और अगर आप प्राण प्रतीक्षा करके चाहते हैं तो आपको वो भी मिलेगा और आपको किस प्रकार से इसको पहनना है वो सारी जानकारी आपको इस नंबर पे मिल जाएगी। तो अगर आपको मूंगा चाहिए या कोई भी जानकारी चाहिए तो आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। तो मूंगा जैसे कि मैंने आपको बताया बेसिकली मंगल ग्रह के लिए होता है, मेष राशि और वृश्चिक राशि वाले के लिए होता है। अनामिका और मध्यमा उंगली में आप इसको धारण कर सकते हैं। धारण की विधि भी मैंने आपको सारी बता दी है और ये मंगल ग्रह को शांत करता है। इस प्रकार से ये मूंगा की जानकारी है और मुझे पूरा उम्मीद है कि आपकी जानकारी बहुत पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आए तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर लिखिएगा और लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर करिएगा। और हर हर महादेव, आप सब खुश रहें, मंगलमय रहे और ईश्वर आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करे। तो मिलते हैं हमारे अगले जो रत्न होगा उसको लेकर, तो वेट ज़रूर करिएगा। अगले भी जो हमारी वीडियो होगी वो बहुत ही जानकारी और बहुत महत्वपूर्ण होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।